नमस्कार मित्रों, आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं अंशु गुप्ता आज के इस वीडियो में साल का आखिरी चंद्र ग्रहण 19 नवंबर को कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगने वाला है। क्या यह ग्रहण हमारे देश में दिखाई देगा? क्या इसका सूतक काल हमारे देश में मान्य होगा? और अगर ये हमारे देश में मान्य होगा तो किन-किन स्थानों पर दिखाई देगा? ग्रहण चाहे कोई भी हो, सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण हो, आंशिक हो या पूर्ण रूप से ग्रहण हो, हमेशा अशुभ ही रहता है। अशुभ क्यों रहता है? क्योंकि ग्रहण पड़ने से वातावरण में नेगेटिव एनर्जी फैल जाती है। जब भी ग्रहण पड़ता है तो ग्रहण के पड़ने से जो नेगेटिव रेज निकलती है उससे वातावरण दूषित हो जाता है, जिसके कारण देश में व हमारे समाज में लोगों पर ग्रहण के दुष्परिणाम दिखाई देने लगते हैं। और जो ग्रहण से संबंधित लोग हैं, जिनकी पत्री में ग्रहण दोष है या कोई खराब दोष बन रहा है, ऐसे लोगों के जीवन में हर बार ग्रहण में कुछ ना कुछ अशुभ परिणाम दिखाई देने को मिलते हैं। हालांकि इस साल चंद्र ग्रहण जो 19 नवंबर कार्तिक पूर्णिमा के दिन, यह ग्रहण आंशिक चंद्र ग्रहण होगा। जब भी आंशिक चंद्र ग्रहण होता है वह पूर्ण रूप से दिखाई नहीं देता है। इसे उपछाया चंद्र ग्रहण भी कहते हैं, यानी दुनिया के कुछ हिस्सों में यह ग्रहण दिखाई दे सकता है। ग्रहण के दौरान कुछ लोगों को विशेष तौर पर ध्यान रखना चाहिए। जिनकी पत्री में कोई ग्रह दोष हो या ग्रहण योग बन रहा हो, उन्हें ग्रहण में ध्यान रखना अवश्य चाहिए, चाहे आंशिक ग्रहण हो या पूर्ण चंद्र ग्रहण हो। इस साल चंद्र ग्रहण 19 नवंबर 2021 दिन शुक्रवार को भारतीय समय के अनुसार सुबह ग्यारह बजकर चौंतीस मिनट से शाम पाँच बजकर तैंतीस मिनट तक लगेगा। ये ग्रहण आंशिक चंद्र ग्रहण होगा और जब भी आंशिक चंद्र ग्रहण होता है तो ये हमारे देश में दिखाई नहीं पड़ता। इसे उपछाया चंद्र ग्रहण भी कहते हैं। आंशिक चंद्र ग्रहण होने के कारण हमारे देश में सूतक काल मान्य नहीं होगा, क्योंकि सूतक काल जब लगता है जब ग्रहण पूर्ण रूप से पड़ता है, चाहे वह सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण हो। पूर्ण ग्रहण में सूतक काल भी लगता है और सूतक काल में कुछ नियमों का हमें पालन भी करना होता है। तो वह नियम कौन से हैं? तो सूतक काल में पूजा पाठ नहीं करना चाहिए, मंदिरों की मूर्तियों को छूना वर्जित होता है, मंदिर के कपाट बंद कर दिए जाते हैं और मंदिर में कोई भी पूजा सामग्री को छूना नहीं चाहिए। साथ ही ग्रहण काल में तुलसी जी को भी छूना नहीं चाहिए। यदि आपने घर में तुलसी जी का पौधा लगा रखा है तो विशेष तौर पर ध्यान रखें कि ग्रहण के समय आपने तुलसी जी को छूना नहीं है, उसमें जल नहीं डालना है। और ग्रहण काल में तुलसी जी को तोड़ना भी नहीं चाहिए। ग्रहण से पहले आप थोड़े से तुलसी पत्र तोड़ लें और अपने खाने की सामग्री जैसे दूध, पीने का पानी और अन्य खाद्य पदार्थों में रख दें। अब यहाँ आपके मन में यह प्रश्न उठेगा कि ग्रहण काल में तो आंशिक ग्रहण है, हमारे देश में नहीं दिखाई दे रहा, तो हम क्यों ऐसा करें? तो देखिए, ग्रहण तो ग्रहण है, उस ग्रह को यानी कि चंद्रमा को ग्रहण लग रहा है, उसका हमारे देश में दिखने या ना दिखने से कोई असर नहीं पड़ता है। ग्रहण लगने के कारण जो नकारात्मक ऊर्जा चंद्रमा से निकलेगी उसका असर सब जगह पड़ता है। इसलिए हमें ग्रहण के दौरान नियमों का पालन ज़रूर करना चाहिए। और माना जाता है तुलसी में इतनी शक्ति होती है कि वे सभी नेगेटिव किरणों को सोख लेती है। यही वजह है कि हिंदू धर्म में जब भी ग्रहण लगता है तो खाने पीने की सभी वस्तुओं में तुलसी पत्र डालने की सलाह दी जाती है। इस साल का चंद्र ग्रहण जो कार्तिक पूर्णिमा के दिन है, यहाँ मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जब भी चंद्र ग्रहण पड़ेगा तो वह पूर्णिमा के दिन पड़ता है और जब भी सूर्य ग्रहण होता है तो वह अमावस्या तिथि को ही होता है। तो मित्रों, कार्तिक पूर्णिमा का दिन अपने आप में ही बहुत महत्वपूर्ण दिन है। इस दिन लोग ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करते हैं, पूजा पाठ करते हैं और कार्तिक माह का यह अंतिम दिन भी माना जाता है। और इस दिन लोग पवित्र नदियों में स्नान भी करते हैं। तो इस दिन आप ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करें, पूजा पाठ करें, परंतु जब ग्रहण काल समाप्त हो जाए तो अपने घर में गंगा जल डाल के स्नान ज़रूर करें। और ग्रहण का सबसे ज़्यादा असर गर्भवती महिलाओं पर पड़ता है। ऐसी मान्यता है या कहें तो ऐसी मान्यता चली आ रही है कि जब भी ग्रहण पड़ता है तो गर्भवती महिलाओं को घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, कुछ काटना छीलना नहीं चाहिए, पैरों को मोड़कर नहीं बैठना चाहिए। परंतु जो वर्किंग महिलाएं हैं उनके लिए यह नियम का पालन करना कठिन हो जाता है। यदि ऐसी स्थिति हो तो पहले तो आप कोशिश करें कि ग्रहण काल में घर पर ही रहें और यदि संभव ना हो तो आप अपने हाथ व मुंह में और पर्स में तुलसी पत्र रखकर ही बाहर निकलें। और हो सके तो अपने आप को जितना आप ढक कर घर से निकलेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। ग्रहण काल में गर्भवती महिलाओं को ध्यान रखना चाहिए कि कुछ भी कांटे नहीं, सिलाई नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से उन चीज़ों का अशुभ परिणाम सीधे-सीधे बच्चे पर आता है।
ऐसी मान्यता है, ऐसा माना जाता है कि गर्भवती महिला ग्रहण काल में सावधानी ना बरते तो उसके होने वाले बच्चे को कोई मानसिक या शारीरिक विकार हो सकता है। ये ऐसे बच्चे को जीवन में बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, उनका जीवन दुखों भरा हो सकता है। ग्रहण काल में हर गर्भवती महिला को मानसिक पूजा करनी चाहिए। आप कोई मंत्र जप सकते हैं, आप कोई पाठ कर सकते हैं या अपने घर के किसी बुजुर्ग से कुछ सुन सकते हैं, कोई धार्मिक ग्रंथ सुन सकते हैं, धार्मिक पुस्तक पढ़ सकते हैं। ऐसा करने से माँ और बच्चे दोनों को शुभ परिणाम मिलते हैं और ग्रहण काल के बाद स्नान ज़रूर करना चाहिए। आइए अब बात कर लेते हैं कि ग्रहण किन किन देशों में दिखाई देगा। तो देखिए, चंद्र ग्रहण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, पूर्वी एशिया और उत्तरी यूरोप में देखा जा सकेगा। और बात करें भारत की तो यह हमारे भारतवर्ष में दिखाई नहीं देगा। ग्रहण के दौरान इस मंत्र का जो स्क्रीन पे दिखाया जा रहा है, इसका आप जाप करें। जाप करने से यदि आपकी जन्मपत्री में चंद्रमा से संबंधित कोई दोष है, कोई ग्रहण है या कोई ग्रह दोष है तो वे सभी समाप्त हो जाएंगे, क्योंकि ग्रहण काल में की गई पूजा का विशेष फल प्राप्त होता है। और आप जप करें, उससे जप करने से चंद्रदेव की भी शुभ दृष्टि व शुभ परिणाम आपको प्राप्त होंगे। ग्रहण काल की समाप्ति के बाद दान ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि दान देने से ग्रहण के अशुभ परिणाम समाप्त हो जाते हैं। दान आप किसी भी चीज़ का कर सकते हैं, जैसे गर्म शॉल, कंबल, जूते, छतरी या आप यथाशक्ति गरीबों को भोजन भी करा सकते हैं। आशा करती हूँ साल के आखिरी चंद्र ग्रहण से संबंधित सभी जानकारियाँ आपके लिए लाभकारी साबित होगी। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और यदि आपका वीडियो से संबंधित कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप पूछ सकते हैं। अपने चैनल Astrofriend Anshu को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल नोटिफिकेशन ऑन करें। आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।